It's not a game, it's a rage thing.
Finally यहाँ पे आरबीआई ने कंफर्म कर दिया है जो Digital Currency है उसे Launch किया जाने वाला है और डेट भी कंफर्म हो गया है। मैंने अपने टेलीग्राम पे वहाँ बता दिया था कि आरबीआई यहाँ पे पायलट Launch करने की योजना बनाई है। ये जो ई रुपीज है ये फ्राइडे को रिलीज किया जाने वाला है। और यहाँ पे सबसे जो बड़ी चीज़ है, आरबीआई ने यहाँ पे फिफ्टी पेजेस का यहाँ पे नोट्स दिया है, यहाँ पे बताया है। इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको ये नोट्स मिल जाएगा। ये जो Digital Currency है, central bank digital currency, आप देख सकते हैं कॉन्सेप्ट नोट। यहाँ पे टोटल एट चैप्टर्स हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं और टोटल जो है फिफ्टी पेजेस हैं। तो यहाँ पे अगर मैं पढ़ के बताऊँ या फिर आप पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। जो मेन मेन हमारे की पॉइंट्स हैं वो हम इसको कवर करते हैं। पहला ये है कि आपने आरबीआई से सुना होगा कि ये जो डिजिटल करेंसीज हैं ये लीगल टेंडर इन्हें नहीं मान रही थी, चाहे वो bitcoin है या फिर अदर cryptocurrency थी। लेकिन आरबीआई की ये जो Digital Currency है, जो ई रुपीज़ होगा, ये एक लीगल टेंडर होगा। यहाँ पे बोला गया है कि ये जो ई रुपीज़ होगा, ये Digital Currency, ये एक लीगल टेंडर होगा। लीगल टेंडर का मतलब आप हर जगह इसे यूज़ कर पाएंगे। दूसरा जो मेन की पॉइंट है, जो भारत की अर्थव्यवस्था है जो भी डाउन जा रही है और पूरे वर्ल्ड की डाउन जा रही है, भारत फिर भी उन सभी कंट्रीज से अच्छी स्थिति में है, लेकिन अभी जो डाउन जा रही है, ये जो Digital Currency आने के बाद उसमें थोड़ी सी हमें मजबूती देखने को मिलेगी। ये दूसरा की पॉइंट है। तीसरा पॉइंट इन्होंने जो फोकस किया है वो टोटल मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर है। मनी लॉन्ड्रिंग का बहुत बड़ा इशू रहा है India में, और जब Digital Currency आ जाएगी तो मनी लॉन्ड्रिंग करना बहुत ही, मैं बोलूँगा इम्पॉसिबल ही होगा, बहुत ही मुश्किल होगा। और क्योंकि आप जब Digital Currency ट्रांसफ़र करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, तो सारा डेटा हमारे पास रहता है। तो ऐसे में इनका कहना है कि ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का इशू है इसमें भी काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। Digital Currency से लेके कोई भी मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हो सकती है। अब जो चौथा मेन की पॉइंट हमारा है, इसमें आप चैप्टर में पढ़ेंगे, वो है ये जो Digital Currency है ये अपने मोबाइल में रख सकते हैं, वॉलेट में रख सकते हैं, तो आसानी से आप कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। कहीं मूवीज़ देखना हो, ट्रैवल करना हो, कुछ खाना खाने जाना हो, तो इस Digital Currency का आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो, तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी है, ये जो पॉइंट है। पांचवा जो की पॉइंट है वो है कि ये trading प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल रहेगा। अब इन्होंने ये नहीं बताया है कि जो cryptocurrency एक्सचेंज है उन पे अवेलेबल रहेगा या फिर स्टॉक मार्केट का या फिर जिस तरीके का हम फॉरेक्स trading करते हैं उस तरीके का रहेगा। तो ये चीज़ें अभी कंफर्म नहीं है। trading प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल रहेगा। अगर ये cryptocurrency प्लेटफॉर्म पे आप हुआ, जैसे कि फियाट करेंसी हम यूज़ करते हैं, यूएसडीटी हो गया, बीयूएसडी हो गया, तो इस तरीके से अगर ई रुपी अवेलेबल रहा, जैसे कि हम उसके थ्रू अगर cryptocurrency बाय कर सकें, तो ये बहुत बड़ा कदम होगा। इससे क्या होगा कि जो cryptocurrency के ट्रेडर्स हट गए हैं या फिर जो आना नहीं चाहते, ये देख के वो trading में आएंगे, तो ये बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। बस ये चीज़ें कंफर्म हो जाए Launch होने के बाद, ये जो फियाट करेंसी के लिस्ट में अवेलेबल हो, जो वजीरेक्स हो गया, बाइनेंस हो गया, उन पे अवेलेबल हो, उसके थ्रू आप trading कर पाएँ। बाकी इसमें दो चीज़ों का और मेंशन किया गया है। पहला तो जो जो Digital Currency है, आप किसी एटीएम में जाते हैं तो वहाँ कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, और दूसरा इसे यूपीआई से भी जोड़ा जा सकता है, मतलब इसे जोड़ा जा सकता है कि ये कंफर्म है, इसे जोड़ा जा सकेगा। तो ये दो मेन पॉइंट है। बाकी नॉर्मल इसके यूज़ केस के बारे में बताया गया है, क्या फ्रॉड से बचाना है, सारी चीज़ें बताई गई हैं आपको। मैं क्या करूँगा, इसका मैं लिंक दे दूंगा, इस पर आके क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपको हर चीज़ पता चल जाएगा। ये जो आरबीआई का Digital Currency आने वाला है आपको एक एक चीज़ पता चलेगा, यहाँ पे आरबीआई ने मेंशन किया है। तो finally एक अच्छा दिन आ गया है। अब आज यहाँ पे बात करूँ तो बुधवार है, शुक्रवार के दिन इसे Launch किया जाने वाला है और यहाँ पे मुझे भी इंतजार रहेगा जब ये Digital Currency Launch होगी, मार्केट में क्या इंपैक्ट पड़ता है और अदर जो मार्केट है उसमें क्या इंपैक्ट पड़ता है, मुझे भी ये देखने में अच्छा लगेगा कि ये जो Digital Currency Launch, क्योंकि देखिए जब ये कंफर्म हुआ कि आरबीआई का Digital Currency आने वाला है, ग्लोबल जो मीडिया है उन सभी ने इस टॉपिक को कवर किया, जितनी बड़ी बड़ी कंपनी है trading की उन सभी ने ट्वीट किया। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है, लोग पॉजिटिव नजरिए से देख रहे हैं और मुझे भी लगता है जब Digital Currency आएगी तो कुछ पॉजिटिव फीडबैक आएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही है, मैंने आपको बताया है आपको क्या करना है। आपको ये वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो अभी इस वीडियो में इतना ही है, तब तक के लिए आऊँगा दोस्तों नए वीडियो में किसी बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।